ॐ नमः शिवाय। जो भी साधक या साध्वी हमें अभी सुन रही हैं उनके लिए मैं कहना चाहूँगा, और बाकी अन्य कोई सुन रहा है तो वो भी इस वीडियो को अंत तक देखें और पूरा ध्यान से इसे समझने की कोशिश करें कि मैं आपको क्या समझाने जा रहा हूँ। <clears throat> आजकल जितने भी यंग जनरेशन है या जो भी यूथ है या जवान जितने भी बच्चे हैं, वो आजकल इंटरनेट पे हर दूसरा बच्चा vashikaran के बारे में सर्च करता है। वो यह मानते हैं कि vashikaran एक ऐसी क्रिया है जिसके ज़रिए हमें अपना प्यार मिल जाएगा और बाद में हमें कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं आएगी और हम खुशी-खुशी अपना ये जो जीवन है इसको बिता लेंगे। लेकिन वो यह नहीं जानते कि जो परमात्मा की इच्छा होती है या जो उस शक्ति की इच्छा है जो सबसे परम है, जो सबसे प्रिय है, जो सबसे पहले है, उसकी शक्ति के आगे कोई भी शक्ति नहीं टिकती, किसी प्रकार का tona totka नहीं चलता। और जो उस मास्टरमाइंड के प्लान होते हैं उसे हम नहीं जान सकते कि वो कब क्या कर दे और कैसे कर दे। लेकिन फिर भी आजकल हर कोई vashikaran के पीछे भागता है। तो मैं आपको vashikaran के बारे में ही कुछ बताऊंगा। लोग vashikaran करते करते ये भूल जाते हैं कि वो क्या कर रहे हैं। प्यार में इस कदर पागल हो जाते हैं कि वो सोचते हैं कि मुझे किसी भी तरह से अपना प्यार हासिल करना है। वो हर मुमकिन कोशिश करते हैं कि किसी भी तरह मुझे मेरा प्यार मिल जाए। और यहाँ तक भी होता है कि लोग भगवान की पूजा करते करते गलत रास्ते पे चले जाते हैं और फिर वो शैतान का आवाहन करते हैं। वो ये भूल जाते हैं कि हम लोग गलत रास्ते पे पहुंच गए हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए, लेकिन वो फिर भी करते हैं। मैंने बहुत से ऐसे साधक देखे हैं जो हमसे ऐसी साधनाओं के बारे में पूछते हैं जो नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ये जो चीज़ें होती हैं ये बुलाने से तो आ जाती हैं अपने आप, लेकिन इनको वापस भेजना बहुत ही कठिन होता है जब तक कि आपके पास कोई गुरु ना हो जो इनको काबू में कर सके। इन चीज़ों में हाथ नहीं डालना चाहिए। मेरे पास आज भी बहुत से लड़कों के व्हाट्सएप आए हैं और मैसेजेस आते हैं, मेल्स भी आते हैं, वो बोलते हैं कि हमें ऐसी साधनाएं बताइए। तो मैं उन्हें क्या बोलूँ, मैं उन्हें हर मुमकिन कोशिश करता हूँ कि इन साधनाओं से बचो, क्योंकि जब तक आप परिपक्व नहीं होते हो आपको यह साधनाएं नहीं करनी चाहिए। लोग सोचते हैं कि ये साधना करके मुझे वो चीज़ मिल जाएगी या मैं अपना प्यार हासिल कर लूँगा, तो आप हासिल भी कर लेंगे लेकिन फिर भी आप हासिल नहीं कर पाएंगे।
आप मेरी बात को समझने की कोशिश कीजिए, जो प्रकृति के अनुसार चलता है वही आदमी सफल रहता है, जो प्रकृति के विपरीत चलता है वह आगे चल के सफल नहीं हो पाता या उसको कोई ना कोई दिक्कत आती है। जितना आप प्रकृति से दूर होंगे आपको उतनी ही दिक्कत आएगी। ऐसी विधियों से आप बचिए, जितना हो सके ऐसी विधियों से बचिए, ऐसी साधनाओं से बचिए, क्योंकि अगर एक बार इन साधनाओं में पड़ गए तो आप चाह कर भी इनसे नहीं बच पाएंगे। और बहुत से ऐसे लोग आते हैं जो आजकल तो हर तीसरा इंसान मेरे पास यही बोलता है, साध्वी भी आती हैं, वो भी बोलती हैं मुझे शैतान vashikaran बताइए या शैतान की साधना करना बताइए या फिर ऐसा ही कुछ। लेकिन मैं उनको यही कहना चाहूँगा कि आपको ऐसा नहीं करना है, क्योंकि यह अच्छी चीज़ नहीं है, हमें भगवान का नाम लेना है। और यदि आप किसी से प्रेम प्रसंग में पड़ गए हैं या किसी कारण आप चाहते हैं कि मैं इसको पा लूँ या इनको हासिल कर लूँ vashikaran करके या जैसे भी, तो आप एक काम करिए, आप मेडिटेशन शुरू करिए। मेडिटेशन में आप ध्यान लगाइए, क्योंकि जो ध्यान कर सकता है वह कोई भी नहीं कर सकता, क्योंकि ध्यान में बहुत शक्ति है। आपने देखा होगा प्राचीन काल से ऋषि मुनि ध्यान लगाकर कुछ भी कर सकते थे, वही चीज़ हमारे अंदर भी है। उन्हीं के हम संतान हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है जो उनके अंदर था वो हमारे अंदर नहीं है, सब कुछ हमारे अंदर है, बस हमें वो पता नहीं है या वो चीज़ें अब हम यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि हमें उसकी जानकारी ही नहीं है। तो आप सिर्फ मेडिटेशन करिए। मेडिटेशन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है हमारे जीवन के लिए, और इस मेडिटेशन के ज़रिए आपको आपका प्यार भी मिलेगा, यकीन मानिए। लोग सोचते हैं कि कम समय में एकदम से काम हो जाए, तो ऐसे काम नहीं होता, उल्टा आप अपना नुकसान कर बैठते हैं। लोग आपसे पैसे ले लेंगे लेकिन आपका काम नहीं होता। वो इसीलिए नहीं होता क्योंकि आपकी जल्दीबाजी में आप बहुत कुछ गंवा चुके होते हैं। और बहुत सारे साधक और साध्वी तो अभी बिल्कुल निराश होके हार चुके होते हैं और वो फ़ोन करते हैं हमारे पास, फिर हमें उन्हें समझाना पड़ता है। तो जो भी कोई अपने प्यार को पाना चाहे तो वह पहले तो प्रभु के चरणों में जाए और अपने प्यार का इजहार करे। देखिए, प्रभु को अगर प्रसन्न कर लिया तो सब कुछ प्रसन्न हो जाता है। और ऐसी गलत चीज़ों में आपको हाथ नहीं डालना है, मैं तो आपको यही कहूँगा, क्योंकि इसके परिणाम बहुत ही भयंकर होते हैं और जो भी इन चीज़ों में जाता है फिर वो वापस लौट के नहीं आता। और अगर आपके पास कोई जटिल समस्या है या किसी समस्या का samadhan आप करना चाहते हैं, किसी भी प्रकार से कर रहे हैं लेकिन वो हो ही नहीं पा रहा है, तो उसके लिए आप हमें संपर्क कर सकते हैं। मेरा नंबर है nine eight nine six one five three eight double three.
और ये वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो के ज़रिए मैं आप सभी के विचार जानना चाहूँगा ताकि भविष्य में मैं आपको अच्छी से अच्छी वीडियो दे सकूँ। और अंत में वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में आप लिख सकते हैं कि आप किस समस्या से जूझ रहे हैं या आपको कैसा उपाय चाहिए। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही होंगी और इसी तरह आप अपना प्यार बांटते रहिएगा। मैं आपके सामने लेके आता रहूँगा वो durlabh samgri या वो ऐसी चीज़ें जो इंटरनेट पे कोई नहीं देता। तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए और अगर आप चाहते हैं कि दूसरों का भी भला हो तो चैनल सब्सक्राइब करके वीडियो को अपने सोशल लिंक में शेयर कर सकते हैं ताकि दूसरे भी इस जानकारी से अवगत हों। और मैं आपके लिए अब और भी इससे भी अच्छी जानकारी लेके आऊँगा। बस आपसे यही चाहता हूँ कि आप जुड़े रहिएगा मेरे साथ और हमारे चैनल के साथ जिसका नाम है Durlabh Samagri. ॐ नमः शिवाय।